सूर्यदेव की उत्पत्ति का रहस्य। सूर्य को अगर विज्ञान की नज़रों से देखें तो वह भी भगवान से कम नहीं, क्योंकि सूर्य के बिना जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती। सूर्य की पूजा वैदिक काल से ही हो रही है। वेदों और ऋचाओं में सूर्य देव की स्तुति की गई है, लेकिन मन में हमेशा यह बात उठती है कि सूर्य की उत्पत्ति आखिर हुई कब, क्या है उनकी उत्पत्ति का रहस्य। शास्त्रों में वर्णित है कि सृष्टि के प्रारंभ में ब्रह्मा जी के मुख से ओम शब्द का उच्चारण हुआ था और यही सूर्य के प्रारंभिक सूक्ष्म रूप, सूक्ष्म स्वरूप तथा सूक्ष्म रूप। इसके बाद भू, भुव तथा स्वयं स्व शब्द उत्पन्न हुए। ये तीनों शब्द पिंड रूप में ओम में विलीन हुए तो सूर्य को स्थूल रूप मिला। सृष्टि के प्रारंभ में उत्पन्न होने से इसका नाम आदित्य पड़ा। तो आइए जानें कैसे भगवान सूर्य यानी आदित्य का जन्म हुआ। ऐसे बने आदित्य। ब्रह्मा जी के पुत्र मरीचि और मरीचि के पुत्र महर्षि कश्यप का विवाह प्रजापति दक्ष की कन्या दिति और अदिति से हुआ था। दिति से दैत्य पैदा हुए और अदिति ने देवताओं को जन्म हुआ था। तभी से दैत्य और देवताओं के बीच लड़ाई शुरू हो गई थी। इस लड़ाई को देखकर देव माता अदिति बहुत दुखी रहने लगी और वह सूर्य की उपासना करने लगी। उनकी आराधना से सूर्य प्रसन्न हुए और उन्हें पुत्र के रूप में जन्म लेने का वरदान दे दिया। कुछ समय पश्चात उनके गर्भ में तेजस्वी बालक यानी भगवान सूर्य ने जन्म लिया। बाद में उन्होंने असुरों का नाश किया। अदिति के गर्भ से जन्म के कारण उनका नाम आदित्य पड़ा था। जाने सूर्य की जन्मभूमि, गोत्र और जाति। सूर्य की जन्मस्थली कलिंग देश मानी जाती है। शास्त्रों में वर्णित है कि उनका गोत्र कश्यप और जाति ब्राह्मण है। सूर्य को प्रसन्न करने के लिए कुछ खास चीज़ें बहुत मायने रखती हैं, जैसे गुड़, गूगल की धूप, लाल चंदन, अर्क की समिधा और कमल के फूल। उनका सारथी है लंगड़ा। सूर्य के रथ में केवल एक पहिया है और ये संवत्सर कहलाता है।
इस रथ को सात अलग अलग रंग के घोड़े इस इसे खींच रहे होते हैं। खास बात यह है कि इस रथ का सारथी लंगड़ा मार्ग निरालंब है। घोड़े की लगाम के जगह सांपों की रस्सी है। श्रीमद् भागवत पुराण में सूर्य के रथ का एक चक्र संवत्सर होता है और इसमें मास रूपी बारह आरे होते हैं। ऋतु रूप में छह नैमिषा, तीन चौमासे रूप नाभि हैं। रस रथ की दूरी का एक सिरा मेरु पर्वत की चोटी पर है और दूसरा मानसरोवर पर्वत पर। इस रथ से इस रथ में अरुण नामक सारथी भगवान सूर्य की ओर रहता है। दो पत्नियां और दस पुत्र हैं। भगवान सूर्य की दो पत्नियां हैं, संज्ञा और निशुम्भा। संज्ञा के सुरेणु, रागी, दो त्वाष्ट्री एवं प्रभा आदि अनेक नाम हैं तथा छाया का ही दूसरा नाम निशुम्भा है। संज्ञा विश्वकर्मा त्वष्टा की पुत्री है। भगवान सूर्य को संज्ञा से वैवस्वतमनु, यम, यमुना, अश्विनी, कुमार, द्य और रेवंत तथा छाया से शनि, तप्ती, वृष्टि और सावर्णी मनु ये दस संतानें हुई। ऐसा है स्वरूप। सूर्य सिंह राशि के स्वामी हैं। इनकी महादशा छह वर्ष की होती है। प्रिय रत्न माणिक्य है। सूर्य की प्रिय वस्तु स्वच्छा गाय, गुड़, तांबा, सोना एवं लाल वस्त्र आदि हैं। सूर्य की धातु सोना और तांबा है। सूर्य की जप संख्या सात हजार है। सूर्य भगवान का बीज मंत्र ओम हाम ह्रीं होम स सूर्याय नमः है। वहीं सामान्य मंत्र ओम गृणी सूर्याय नमः है। यदि सूर्य निर्बल हो तो नित्य सूर्य उपासना, सूर्य को अर्घ्य देने से, रविवार का व्रत करने से और सूर्यदेव के नित्य दर्शन करने से सूर्य देवता प्रसन्न और बली होते हैं।